Hello friends, ms coder में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में जानेंगे हम continue statement. Continue statement क्या होता है, कब हम इसको प्रोग्राम के अंदर यूज़ करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं, इन सारे पॉइंट को आज हम डीपली डिस्कस करेंगे एक एग्जाम्पल बनाकर। तो बने रहिएगा इस वीडियो में लास्ट तक, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमने कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं continue statement से रिलेटेड, तो चलिए पहले हम इन पॉइंट को पढ़ते हैं। पहला पॉइंट है यहाँ पर continue statement is a keyword, मतलब जो continue statement होता है वो एक कीवर्ड होता है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर the continue statement is use to bring the program control to the beginning of the loop. ये जो नेक्स्ट पॉइंट हमने यहाँ पर लिखा हुआ है इसको हम प्रोग्राम के थ्रू समझेंगे तब हमारी और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। थर्ड पॉइंट है यहाँ पर this C continue statement is used inside for loop, while loop and do while loop. मतलब जो continue statement होता है इसको हम for loop के अंदर भी यूज कर सकते हैं, वाइल लूप के अंदर यूज कर सकते हैं और do while loop के अंदर भी इसको यूज कर सकते हैं, लेकिन इसको हम स्विच केस के अंदर यूज नहीं कर सकते। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर it is also known as jumping statement, इसको हम jumping statement भी बोलते हैं। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। और अगर एग्जाम में आपको केवल इतना आता है कि explain continue statement, तब आप इन पॉइंट्स को भी लिख सकते हो। तो चलिए अब हम इसका syntax देखते हैं कि इसका हम syntax किस तरह से बना सकते हैं। इसका syntax बहुत ही इजी है, कुछ नहीं करना होता है, सिर्फ हमें continue, continue कीवर्ड लिखकर यहाँ पर हमें सेमीकोलन लगा देना होता है, बस इसका यही इतना सही syntax होता है। तो I hope friend यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम इसका एक एग्जाम्पल भी समझते हैं। पहले इस एग्जाम्पल के फ्लो को समझेंगे और फिर इस एग्जाम्पल को सिस्टम पर भी रन कराकर देखेंगे। यहाँ पर हमने डायरेक्ट for loop से स्टार्ट किया है इसको। इसको हम प्रॉपरली सिस्टम पर रन कराकर समझेंगे। अभी हमने इसको केवल इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है ताकि हम इसके फ्लो को समझ सकें। देखिए सबसे पहले हम for loop लिखेंगे। For loop के अंदर तीन स्टेटमेंट्स होती है, ये हमने डीपली डिस्कस किया हुआ है। अगर आपको for loop के बारे में नहीं पता तो आप for loop वाली वीडियो देख सकते हो, उसके ऊपर भी हमने सेपरेटली वीडियो बनाया हुआ है। For loop का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और यहाँ पर हमने for loop के अंदर for loop की बॉडी बनाई हुई है और यहाँ पर हमने एक if statement लिखा हुआ है और यहाँ पर एक हमने printf function भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आई की देखिए फ्रेंड्स वैल्यू कितनी है, वन है, और ये for loop तब तक चलेगा जब तक आई की वैल्यू टेन से कम होगी या टेन के इक्वल होगी। तो सबसे पहले कंपाइलर यहाँ पर आएगा, इस कंडीशन को चेक करेगा, ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी क्योंकि आई की वैल्यू अभी कितनी है, वन है। तो यहाँ से जैसे ही कंडीशन ट्रू हो जाएगी forloop के अंदर जाएगा कंपाइलर और यहाँ पर फिर उसको एक इफ़ स्टेटमेंट दिखाई देगा, तो वो यहाँ पर आएगा और इस कंडीशन को चेक करेगा। तो अभी आई की वैल्यू कितनी है, वन है और यहाँ पर थ्री है, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी क्योंकि वन थ्री के इक्वल नहीं होता है। तो कंपाइलर इफ़ की बॉडी के अंदर एंटर नहीं करेगा, वो डायरेक्ट printf के पास आएगा और इसके अंदर जो भी स्टेटमेंट हमने लिखी हुई है उनको एग्जीक्यूट करा देगा। सपोज कीजिए कि यहाँ पर हमारा आउटपुट स्क्रीन है, तो यहाँ से परसेंटेज डी की जगह पर कितना प्रिंट हो जाएगा, आई की वैल्यू, और आई की वैल्यू कितना है अभी वन, यहाँ पर वन प्रिंट हो जाएगा। और यहाँ पर हमने थोड़ा सा स्पेस दिया हुआ है, तो यहाँ जो नेक्स्ट हमारा आउटपुट प्रिंट होगा वो थोड़ा सा स्पेस दे के प्रिंट होगा। और फिर यहाँ से कंपाइलर क्या करेगा, यहाँ पर आएगा और आई की वैल्यू को एक से इंक्रीज कर देगा, मतलब इंक्रीमेंट कर देगा। तो अब की बार आई की वैल्यू हो जाएगी टू और फिर ये कंडीशन चेक करेगा, ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी। कंपाइलर forloop की बॉडी के अंदर एंटर करेगा और यहाँ पर उसको ये स्टेटमेंट दिखाई देगा। अब की बार आई की वैल्यू टू हो चुकी है, लेकिन ये कंडीशन फिर भी ट्रू नहीं होगी क्योंकि आई दो जो होता है वो तीन के इक्वल नहीं होता है। कंपाइलर यहाँ पर आएगा printf के पास और यहाँ से आई की वैल्यू कितनी प्रिंट हो जाएगी, यहाँ पर दो प्रिंट हो जाएगी। और फिर से कंपाइलर यहाँ पर आएगा और आई की वैल्यू को एक से इंक्रीज कर देगा, तो आई की वैल्यू की अब की बार जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी थ्री। और फिर कंपाइलर यहाँ पर आएगा और इफ़ की बॉडी के इफ़ के अंदर जो हमने स्टेटमेंट लिखा हुआ है उसको चेक करेगा। तो यहाँ पर देखिए आई की वैल्यू अब की बार तीन हो चुकी है और यहाँ पर भी तीन है, यानी कि कंडीशन ट्रू हो जाएगी। जैसे ये कंडीशन ट्रू होगी कंपाइलर इफ़ की बॉडी के अंदर एंटर करेगा और यहाँ पर देखिए हमने क्या लिखा हुआ है, continue. तो जैसे ही कंपाइलर यहाँ पर आएगा तो इसको continue दिखाई देगा, तो वो यहाँ से डायरेक्ट यहाँ पर आ जाएगा, वो यहाँ पर आ जाएगा, मतलब इस इफ़ की बाद यानी कि इफ़ की बॉडी के बाद वो आएगा ही नहीं, वो इफ़ की बॉडी से डायरेक्ट यहाँ पर आ जाएगा और आई की वैल्यू को एक से इंक्रीज कर देगा। अब की बार यहाँ पर आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर। तो फिर से कंडीशन यहाँ पर ट्रू हो जी हो जाएगी। कंपाइलर forloop की बॉडी के अंदर एंटर करेगा और यहाँ पर इस कंडीशन को चेक करेगा, तो ये कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स, क्योंकि आई की वैल्यू अब की बार फोर है। और वो फिर यहाँ पर आएगा और printf के पास आएगा और यहाँ से आई की वैल्यू प्रिंट कर देगा, आई की वैल्यू प्रिंट कर देगा फोर। तो देखिए फ्रेंड जो हमारा आउटपुट है वो कितना है, वन टू, यहाँ पर थ्री नहीं दिखाई देगा। अब हम इस सेकंड वाले स्टेटमेंट को फिर से पढ़ते हैं। The continue statement is use to bring the program control to the beginning of the loop. देखिए यहाँ पर क्या कहा है सेकंड स्टेटमेंट में कि continue statement को हम तब यूज़ करते हैं जब हम ये चाहते हैं कि हमारा जो कंट्रोलर है वो forloop की स्टार्टिंग में चला जाए। तो जैसे ही यहाँ पर आई की वैल्यू थ्री हुई थी और ये continue एग्जीक्यूट हुआ था, तो कंपाइलर डायरेक्ट यहाँ से कहाँ पर आ गया था, forloop की स्टार्टिंग में आ गया था। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब इसी प्रोग्राम को हम सिस्टम पर भी रन करा कर दें।
तो देखिए फ्रेंड, हमने वही प्रोग्राम यहाँ पर लिखा हुआ है। सबसे पहले हमने यहाँ पर हेडर फाइल्स यूज़ की है और फिर यहाँ पर मेन फंक्शन की हमने बॉडी लिखी हुई है। इंटीजर टाइप का एक वेरिएबल यहाँ पर डिक्लेयर किया है और फिर for loop की बॉडी हमने यहाँ पर लिखी हुई है। लेकिन यहाँ पर फ्रेंड हमने for loop की बॉडी के अंदर continue statement को नहीं लिखा है, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि पहले हम इसका बिना continue statement को यूज़ किए इसको रन कराएं और फिर continue statement को यूज़ करके हम इसको रन कराएं और फिर डिफरेंस देखेंगे कि इस आउटपुट हमें क्या मिलता है। तो चलिए हम एग्जीक्यूट में जाकर जब हम प्रेस करेंगे तो हमारे पास इस तरह का एक इंटरफेस आएगा। फर्स्ट नंबर पर आपको दिखाया जाएगा कंपाइल। तो जैसे ही कंपाइल पर आप प्रेस करोगे तो हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो जाएगा। तो हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो गया है। फिर से एग्जीक्यूट में प्रेस करेंगे तो नेक्स्ट लाइन में आपको दिखाई देगा रन। तो जैसे ही हम रन पर प्रिंट करेंगे, सॉरी प्रेस करेंगे तो हमारा प्रोग्राम रन हो जाएगा। तो देखिए हमारा प्रोग्राम रन हो गया है। आई, I hope कि आपको क्लियरली आउटपुट भी दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर आउटपुट क्या है, ज़ीरो वन टू थ्री से लेकर हमारे पास टेन तक हमें आउटपुट दिखाई दे रहा है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा चेंज करते हैं। थोड़ा सा चेंज क्या करना है, हमें यहाँ पर continue statement को लिखना है। तो देखिए हम यहाँ पर इफ़ की कंडीशन लगाते हैं और यहाँ पर हम एक कंडीशन लगाते हैं कि जैसे ही आई की वैल्यू टेन फाइव हो जाएगी तो यहाँ पर कंट्रोलर if की बॉडी के अंदर एंटर करेगा और यहाँ पर हमें एक continue statement को यूज़ करना है। तो यहाँ पर हमने continue statement के syntax के बारे में भी हमने अभी जाना था कि continue statement का हम syntax कैसे लिखते हैं। अब हमने यहाँ पर इसका syntax लिख लिया है। अब हम फिर से एग्जीक्यूट में जाएंगे और यहाँ पर इसको पहले कंपाइल कर लेंगे। तो हमारा प्रोग्राम सक्सेसफुली कंपाइल हो गया है। अब हम इसको रन भी कर लेते हैं। तो देखिए हमने इसको जैसे ही रन किया तो अब की बार देखिए हमें यहाँ पर आउटपुट में क्या दिखाई दे रहा है। तो आप देख सकते हो कि हमें आउटपुट में ज़ीरो मिल रहा है, वन मिल रहा है, टू मिल रहा है, थ्री मिल रहा है और फोर के बाद डायरेक्ट हमको यहाँ पर सिक्स मिल रहा है, यानी कि फाइव नहीं मिल रहा है। फाइव हमें क्यों नहीं मिला, क्योंकि यहाँ पर जैसे ही आई की वैल्यू फाइव हुई थी, कंपाइलर if की बॉडी के अंदर आया, उसको यहाँ पर इसको continue statement मिला और वो डायरेक्ट यहाँ से स्टार्टिंग में चला गया और आई की वैल्यू यहाँ पर सिक्स हुई और फिर से for loop के अंदर आया और उसने कंटिन्यू इसके इटरेशन को कंप्लीट किया। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि continue statement क्या होता है और हम इसको कैसे यूज़ करते हैं। फ्रेंड थोड़ा सा चेंजिंग और करके देखते हैं इसमें, ताकि जो continue statement है वो हमारे माइंड में अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो यहाँ पर देखिए हमने उस कंडीशन को ही ख़त्म कर दिया, हमने डायरेक्ट if for loop की बॉडी के अंदर यहाँ पर हमने continue statement को यूज़ किया है। अब देखते हैं कि हमारा आउटपुट क्या आएगा।
तो चलिए एग्जीक्यूट में जाकर प्रेस करते हैं, हम पहले कंपाइल कर लेते हैं इसको। कंपाइल हो चुका है हमारा प्रोग्राम, अब हम इसको रन भी कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, आपको कुछ भी आउटपुट नहीं दिखाई देगा। आउटपुट क्यों नहीं दिखाई देगा, उसका कारण है continue statement. यानी कि जैसे ही for loop के अंदर कंपाइलर आता है उसको continue statement मिल जाता है और वो फिर से स्टार्टिंग में चला जाता है, वो printf तक आता ही नहीं। यानी कि continue statement compiler को printf तक आने ही नहीं देता। तो इसलिए हमारा आउटपुट यहाँ पर आप देख सकते हो कि आउटपुट में आपको कुछ भी दिखाई नहीं देगा। तो I hope कि continue statement से रिलेटेड आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। और अगर फिर भी इस टॉपिक से रिलेटेड या इस वीडियो से रिलेटेड आपके माइंड में कोई डाउट या कोई भी सुझाव हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने अपने चैनल ms coder को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.